ipl 2024 की सभी फ्रेंचाइजियों ने अपनी रिटेन लिस्ट यहां पे निकाल दी है और ये भी बता दिया है कि किन-किन खिलाड़ियों को उन्होंने फ्री कर दिया है, रिलीज कर दिया है। और सभी फ्रेंचाइजीज की नज़र रहती है अच्छे खिलाड़ियों पर, और अच्छे खिलाड़ियों में से एक खिलाड़ी जिसकी प्रशंसा 2023 में काफ़ी हुई है वो कोई और नहीं rachin ravindra. जी हाँ, न्यूजीलैंड का top order batter rachin ravindra यहाँ पे काफ़ी चर्चा में आ गए हैं और आए भी क्यों ना, क्योंकि 2023 के वर्ल्ड कप में उन्होंने 500 प्लस रन करके दिए हैं अपनी टीम के लिए और यहाँ पे उन्होंने 3 शतकीय पारी खेली वर्ल्ड कप में और 2 अर्धशतकीय तूफानी पारी खेल के अपनी टीम को काफ़ी मैच भी जिताया है। न्यूजीलैंड के top order batter rachin ravindra की मांग काफी जोरों शोरों पर है आईपीएल फ्रेंचाइजी में। पर उसी बीच देखिए यहां पे rachin ravindra ने एक चौंकाने वाला बयान दे दिया है। जी हां दोस्तों, यहां पे उन्होंने कहा कि देखिए इसकी कोई गारंटी नहीं कि मुझे फ्रेंचाइजीज लेंगी भी या नहीं लेंगी। चलिए एक बार हम आपको उनके बयान पे ले जाते हैं कि आखिर उन्होंने अपने बयान में ऐसा क्या कहा। तो चलिए जरा एक बार rachin ravindra के बयान पे नजर डालते हैं। चाहे ये शोर हो या जो रिपोर्ट किया जा रहा है, मुझे लगता है कि इस समय जो महत्वपूर्ण है और जो आपके लिए मायने रखता है वो ये है कि आपके सामने कौन सी सीरीज है। आईपीएल में अभी काफी समय है, ऑक्शन में इस बात की कोई गारंटी नहीं कि मुझे कोई टीम में चुनेगी। जीवन और cricket में कोई गारंटी नहीं। मैं सिर्फ उन चीजों पर ध्यान देता हूं जो इस समय मेरे सामने है। क्या ही फिलोसॉफिकल बात कह दी यहाँ पे rachin ravindra ने कि देखिए जीवन मतलब कि जिंदगी की कोई गारंटी नहीं होती और ये भी कोई गारंटी नहीं है कि मुझे ऑक्शन में कोई टीम चुनेगी। और भारत में इन्होंने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन भी करके दिखाया, अपने पहले ही वर्ल्ड कप में इन्होंने कई कीर्तिमान बना दिए। बाकी न्यूजीलैंड की टीम के लिए ये तो एक बहुत बड़े जैम है, एक हीरे हैं। बाकी आपकी क्या राय है कि ipl 2024 में ये आपको कौन सी टीम, कौन सी फ्रेंचाइजी से खेलते हुए दिखेंगे? अपनी राय आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही साथ वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को शेयर करें। चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और देखते रहें toofan sports.